दी में ब्रम्हास्त्र गाडने के लिए विवश हो पठान की तरह हजार कोट से उपर का कलेक्शन कर पाएगी सब जानेंगे बसकुशी देर में तो वीडियो को अंतर जरू देखना अगर आप भी अधि पूरस और पठान दोनों फिल्में रिलीज होने के पहले ही काफी लंबे समय से टैंडिंग में रही थी बात अगर पठान की करें तो पठान को मिक्स रिव्यू और रियक्शन मिले थे किसी को पठान बहुत ज़्यादा पसंद आये थी किसी की दिल में पठान जगय बना ही नहीं पाई थी लेकिन उसके बावजूद इस साल की सिनेमा घर में लॉंग लास्ट टिकने वाली मूवी थी जो शुरू के दस दिन तंग लगातार हाउस फूल सोस देकर पब्लिक को खूब इंटर्टेन किया था दोस्तों वाकरी में मानना पड़ेगा पठान ने जो एक्षन था पठान का जो एक्षन सिपकुल था वो एक बार के लिए हॉलिवूड को टक्कर दे रहा था जहां दोस्तों मुवी का कॉंटेन बिल्कुल फूल एक्षन इसपाई थीडर था और इस फिल्म ने वल्लिवूड इंडिस्टी में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्में अपना नाम भी दर्ज कर लिया था और पूरी दुनिया से टोटल लाइटफायम बॉक्स घॉपिस कलेक्शन लगबग 1059 क्रोंड के आसपास का रहा है जो कि एक बवहात बड़ा नंबर है इजिकर साथ होच्टकल इंडियन बॉक्स घॉपिस कलेक्शन लगबग 5443 क्रोंड के आसपास रहा था अपने तो दोस्तो पहले दिन जवर्दस ओपनिंग ले थी 57 क्रोन की इंडिया से और दूसरे दिन 70 क्रोन, 30 दिन 49 क्रोन और पहले तीन दिन का ही इंडियन बॉक्स ओपिस कलेक्शन लगभग 166 क्रोन की आस्वास कर लिया था इसके साथ दोस्तो बात करें अगर कास की तो सारुक खा बहुत ज़्यादा मिलने हैं तो मानूगे नहीं हच से ज़्यादा वेकार रिव्यू के साथ इफिल्न लगाता टेंडिंग पर चल लई है किसी को भी यह नई रामायन बोले तो ओम्राउत की इस रामायन ने लोगों के दिल में जगहीं नहीं बना पाई है क्योंकि बहुत स जिस आप से फिल्म को क्रिटिसाइज करा जा रहा है कोई भी नोर्मल अक्टर की फिल्म होती 10 क्रों से उपर तक का बिजनस नहीं कर पाते है लेकिन वहीं बात है ना प्रभास और रामायन का नाम इस्तिमाल करके यह लोग खुब नोट चाप रहे हैं और अपनी रोटी रो रिकॉर्ड तोड़कर खदेड़ा है आधिपुरस में लेकिन चौथे दिन से हर दिन आक्रा स्लो होता दिखा है मुईं को इतना क्रिटिसाइज करा गया है कि आप ग्रोथ पूरी तरीके से रुख सी गई है साइध ही यह अपनी लागत शाड़े 600 क्रों निकाल पाए मुई जिसाब से इसके चौथे पांच में और छटवे दिन के करेक्शन होए है उसे देखकर साब जाहिर होता है कि मुवी 500 क्रों कमाले यही बहुत है दोस्तो आधिपुरस को रमायन के कॉंटेंट के साथ रीक्रियेट करके पबलिक को नई तरीके से दिखाने के कोशिस करी थी जो बिलकुर पसंद नहीं आया जनता को और मुवी फ्लॉप होती दिख रही है जिया दोस्तो प्रभास के में लीड में बनने वाली आधिपुरस जिसमें सेकंड लीड में आपको क्रिवती सनन्ग देखेंगी में विलिन में आपको रावन के रूप में सैफिली खान देख कर पाएगी फड़ा बड़ में रैकाउंड और से जूरी सारी अपडेट्स के लिए और बलिवुड हलिवुड और साथ फिल्मों के अपडेट्स के लिए हमार साथ ऐसी जोड़े रहना और अगर चैनल पे नहीं हो तो सब्स्राइब जरू करना दूसरा अंगुठे वाला बटन दबागी वीडियो को लाइक जरू करना मिलते हैं गली वीडियो में जाहित